नमस्कार साथियों, मैं मनीष पिवाल आप सभी का आज के इस स्पेशल सेशन में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। भारत के प्रथम नागरिक, भारत के महामहिम और भारत के राष्ट्रपति के चुनाव 18 जुलाई 2022 को होने वाले हैं। भारत को एक नया राष्ट्रपति मिलने वाला है, परंतु आज भी काफी लोग राष्ट्रपति की जो चुनाव प्रक्रिया है उसको नहीं जानते कि किस प्रकार से भारत का राष्ट्रपति चुना जाता है। तो आज के इस लेक्चर में हम यही जानेंगे कि राष्ट्रपति के जो चुनाव की प्रक्रिया है वो प्रक्रिया क्या है, राष्ट्रपति चुनाव के लिए योग्यता क्या है, राष्ट्रपति के चुनाव में कौन मतदान करता है, मतगणना जो वोटों की काउंटिंग होती है वो किस प्रकार से होती है। ऐसे अनेकों सवाल हमारे राष्ट्रपति से जुड़े हुए हैं, राष्ट्रपति की चुनाव प्रक्रिया से जुड़े हुए हैं। उन सभी सवालों का जवाब आपको आज के इस वीडियो में मिलेगा। इस बार 2022 के राष्ट्रपति चुनाव में Draupadi Murmu जी और यशवंत सिन्हा जी राष्ट्रपति चुनाव के लिए उम्मीदवार हैं। इन दोनों ने अपने नामांकन भर दिए हैं। 18 जुलाई 2022 को चुनाव है और 21 जुलाई 2022 को इनकी मतगणना होगी, तो हमारे पास क्या है, नए राष्ट्रपति आ जाएंगे। 25 जुलाई 2017 को आज के मौजूदा राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने शपथ ली थी। 25 जुलाई से पहले पहले हमें क्या है, नया राष्ट्रपति मिल जाना चाहिए, इसलिए 21 जुलाई को काउंटिंग कर कर करके तैयार रहता है निर्वाचन आयोग की हम 25 जुलाई को शपथ जो समारोह है वो हो जाए और भारत को नया राष्ट्रपति मिल जाए। तो हम जानते हैं इन राष्ट्रपति की चुनाव प्रक्रिया के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे राष्ट्रपति का जो मतलब है, जो राष्ट्रपति शब्द है उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, राष्ट्रपति शब्द में आप देख रहे हैं राष्ट्र, राष्ट्र तो क्या है, देश है। और जब पति शब्द आप देखते हैं, ये पति शब्द का मैं कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक इजी सा लॉजिक निकालता हूं। आप ये पति शब्द जो चीज किस चीज को दर्शाता है, मालिक को दर्शाता है। किस चीज को दर्शा रहा है, मालिक को दर्शा रहा है। जैसे आप देखते हो करोड़पति, लखपति, करोड़ रुपए का जो मालिक है वो करोड़पति है, लखपति है जो लाखों रुपए का मालिक है वो लखपति है। इसी प्रकार से जो देश का मालिक, ठीक है, जो देश का मालिक है वो कौन है, राष्ट्रपति। देश का मालिक क्यों? देखिए, सबसे बड़ा अगर देश में कुछ है तो वो भारत का संविधान है। संविधान सबसे ऊपर है और संविधान में जो सबसे पहला, जो सबसे बड़ा पद है, सबसे बड़ा संवैधानिक पद है वो राष्ट्रपति का है। राष्ट्रपति प्रथम नागरिक है, राष्ट्रपति महामहिम है और देश के सबसे बड़े संवैधानिक पद पर राष्ट्रपति बैठे हुए हैं। राष्ट्रपति सबसे बड़े पद पर है, ये बिल्कुल इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। परंतु अगर आप ये देखेंगे कि शक्तियां किसके पास ज्यादा हैं, तो शक्तियां देश में प्रधानमंत्री के पास ज्यादा होती है। हमारे देश में प्रधानमंत्री के पास शक्तियां ज्यादा हैं, परंतु अगर आप एक ऑर्डर में बात करेंगे, अगर आप एक क्रम में बात करेंगे कि कौन क्रम में बड़ा है, तो राष्ट्रपति साहब बड़े होते हैं, राष्ट्रपति बड़े हैं, प्रधानमंत्री उनके बाद। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री का बहुत बाद में नंबर आता है, राष्ट्रपति पहले है, उपराष्ट्रपति बाद में है, पर जो शक्तियां हैं वो प्रधानमंत्री के पास ज्यादा है। हमारे राष्ट्रपति जो है वो बिल्कुल इंग्लैंड की महारानी की तरह है, जिनको क्या करना होता है, सिर्फ साइन करना होता है। अगर कानून बनाना हो तो वो इनके सिग्नेचर के बिना नहीं बनता है।
परंतु सबसे बड़े पद में यही है और शक्तियां हमारे देश में प्रधानमंत्री के पास ज्यादा है। कभी-कभार आप ऐसा देखिएगा, कोई कार्यक्रम देखिएगा जहां पे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों आ रहे हो, तो पहले क्या है, पहले प्रधानमंत्री को बुलाया जाता है, प्रधानमंत्री आएंगे और प्रधानमंत्री आएंगे और फिर जब राष्ट्रपति आएंगे तो वो प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के सम्मान में खड़े होंगे, राष्ट्रपति का स्वागत करेंगे हाथ जोड़ करके। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति संवैधानिक पद में बड़ा है और जब जाएंगे तो राष्ट्रपति पहले जाएगा, प्रधानमंत्री फिर से उनका धन्यवाद करेगा कि सर धन्यवाद, मैम धन्यवाद, आप आज के इस कार्यक्रम में आए, और फिर राष्ट्रपति जाएंगे और फिर उनके बाद प्रधानमंत्री जाएंगे। और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति होंगे तो राष्ट्रपति पहले जाएंगे, उपराष्ट्रपति जाएंगे, फिर प्रधानमंत्री जाएंगे। ओके, तो ऑर्डर में जो है राष्ट्रपति का पद ऊपर है। तो राष्ट्रपति का ये जो चुनाव प्रक्रिया है ये बहुत थोड़ी सी बहुत काफी डिफरेंट है, इसको हम समझेंगे। पर सबसे पहले इस राष्ट्रपति पद के लिए योग्यता क्या है, कौन-कौन राष्ट्रपति बन सकता है। भाई किसी भी चीज के लिए हमें कुछ क्वालिफिकेशंस की जरूरत होती है, तो राष्ट्रपति बनने के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए वो देखते हैं। वह भारत का नागरिक हो, भारत का नागरिक होना बहुत आवश्यक है। अगर आप भारत के नागरिक नहीं हैं तो आप भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में नामांकन नहीं कर सकते, नॉमिनेशन नहीं कर सकते। आपकी 35 वर्ष की आयु पूरी हो जानी चाहिए, मतलब 35 वर्ष या उससे ज्यादा उम्र में अगर आप हैं तो ही आप राष्ट्रपति बन सकते हैं। लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए अहित हो, मतलब लोकसभा का सदस्य बनने के काबिल हो। लोकसभा का सदस्य बनने के काबिल होने का मतलब क्या है कि 25 वर्ष से ज्यादा की उम्र हो। लोकसभा में जो भी सदस्य बनते हैं उनकी उम्र 25 से ज्यादा होती है, तो 25 से ज्यादा होनी चाहिए, या तो 35 पहले ही कह चुके हैं। उसके अलावा कोई भी कानून भारत के संविधान ने या भारत के संसद ने कोई भी कानून लोकसभा का सदस्य बनने के लिए तय कर रखा हो, उन सारे कानूनों पर वो खड़ा उतरता हो, उन सभी मापदंडों पर वो खड़ा उतरता हो, तो वो लोकसभा का सदस्य बनने के काबिल है। इसका मतलब क्या है, वो राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा हो सकता है। इसके बाद है लाभ के पद पर ना हो। ये लाभ के पद पर ना हो का मतलब क्या है, केंद्र सरकार या राज्य सरकार की किसी भी पद पर वो बैठा हुआ हो और जहां से वो कुछ इनकम सोर्स ले रहा हो, ऐसे पद पर नहीं होना चाहिए। तो मतलब जो राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार है वो सब पहले सभी प्रकार के केंद्र सरकार, राज्य सरकार, सारी जगह से वो अपने नाते तोड़ दे, कहीं पर भी वो अपना नाता ना जोड़ करके रखे, सभी पदों को छोड़ दे, क्योंकि वो राष्ट्रपति के पद के लिए नामांकन करने जा रहा है। ओके, इसके अलावा कुछ छोटे मोटी और बातें हैं, वो मेंटली अपसेट नहीं होना चाहिए, ठीक है, दिवालिया घोषित ना हो, ऐसी छोटी मोटी बातें हैं, वो एक अलग क्राइटेरिया। पर मुख्यतः जो संविधान हमें कहता है वो यह है, और उसके अलावा फिर बाकी कानूनी प्रक्रियाओं में है कि वो मेंटल अपसेट नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ऐसा वैसा हम लोग चुनेंगे भी नहीं कि जो इस प्रकार से हो। देखिए, भारत में राष्ट्रपति की जो छवि है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बिल्कुल साफ सुंदर छवि वाला इंसान हमें राष्ट्रपति बनाना होता है, जिसके ऊपर ना ज्यादा कोई किसी प्रकार के केस के मामले हो, बिल्कुल बहुत सज्जन जो पुरुष होते हैं ना, वो राष्ट्रपति के लिए आगे बढ़ते हैं, उनको राष्ट्रपति के लिए जो पार्टियां हैं वो उतारती हैं, ठीक है। तो अच्छे इंसान को उतारा जाता है और, और अभी तक जो भारत को राष्ट्रपति मिले सभी बाकायदा बहुत अच्छे शख्सियत रहे हैं।
राष्ट्रपति के चुनाव के लिए नामांकन के लिए उम्मीदवार को कम से कम 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होने चाहिए। देखिए, नामांकन का मतलब क्या होता है? सबसे पहले नॉमिनेशन। भाई अगर आपको राष्ट्रपति चुनाव के लिए लड़ना है तो आप पहले नॉमिनेशन तो दो कि भाई बोलो, बताओ तो सही कि मैं चुनाव लड़ना चाहता हूं। और ये चुनाव करवाता कौन है? सबसे बड़ा सवाल, चुनाव करवाता कौन? ये चुनाव करवाता है भारतीय निर्वाचन आयोग। कौन करवाता है? भारतीय निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। ये कराएगा किसके चुनाव? राष्ट्रपति के चुनाव। तो भारतीय निर्वाचन आयोग में जाकर के आपको नामांकन करना पड़ता है कि मैं राष्ट्रपति के चुनाव के लिए उतरना चाहता हूं, परंतु उसके आपको फॉर्म के साथ क्या है, 50 प्रस्तावक। प्रस्तावक का मतलब है प्रपोजर्स। भाई आप 50 लोगों के, ऐसे 50 लोगों के साइन हो जो ये सपोर्ट करो कि हाँ भाई इसको राष्ट्रपति के चुनाव के लिए उतार दो, और जिन्होंने 50 ने हाँ करी है उनके 50 के वापस हाँ करने वाले और होने चाहिए। ठीक है भाई, हाँ भाई इन्होंने जो जिन्होंने इन 50 लोगों ने बोला ना इसको उतारो, हाँ हम भी इनके साथ हैं, उतारो उतारो। तो 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होने चाहिए, मतलब 100 लोगों का उसके पास लिखित होना चाहिए कि हाँ भाई ये लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और मैं राष्ट्रपति के चुनाव में उतर सकता हूं। पर अब ये 100 लोग हैं कौन? क्या मैं लिख करके दे दूं कि हाँ भाई मैं इनको सपोर्ट कर रहा हूं उतार दो, या और कोई लिख करके दे दे, आप लिख करके दे दो? नहीं पॉसिबल। ये कौन करता है? ये एमएलए और एमपी जो होते हैं वो करते हैं। एमएलए मतलब आपके विधायक, आपकी जो राज्यों में विधानसभा है जहां से मुख्यमंत्री बनते हैं वो विधायक वो करते हैं, या जो सांसद होते हैं लोकसभा या राज्यसभा के जो सांसद हैं वो करते हैं। तो 50 और 50 100 लोगों की जो आवश्यकता होती है जो एमएलए एमपी उनको दे, तभी आप नामांकन भर सकते हैं। उसके साथ आपको पंद्रह हजार रुपए भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में जमा कराने पड़ते हैं। ठीक है, इस बात के कि हाँ भाई देखो हाँ सही है, पंद्रह हजार रुपए जमा करा रहे हैं। और अगर जितने वोट डाले गए, टोटल वोट जितने भी डाले गए, जैसे मान लेता हूं मैं कि 100 वोट डाले गए, ओके, 100 वोट का एक बटा छह जब आप निकालेंगे तो अप्रोक्सीमेट सोलह पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, मतलब मैं मानता हूं सत्रह, सत्रह से कम वोट अगर आपको मिले तो क्या होगा, आपके पंद्रह हजार रुपए जब्त हो जाएंगे, ये पंद्रह हजार रुपए नहीं मिलेंगे। आपने बहुत सी बार सुना होगा, जो ये नॉर्मल चुनाव होते हैं, पार्षदों के भी होते हैं, विधायक के, सांसद के, आपने सुना होगा अरे यार उस आदमी की जमानत जब्त हो गई। जमानत जब्त होने का मतलब क्या है, जो पैसा उन्होंने जमा कराया है, जो जमा कराया है, ठीक है, निर्वाचन आयोग को दिया है, बैंक को दिया है, जो जमा कराया है वो अब वापस नहीं मिलेगा। वापस क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि उसको एक बटा छह भाग वोट भी नहीं मिले। टोटल जितने वोट डले ना उसमें से एक बटा छह भी नहीं मिले, मतलब बहुत बुरी स्थिति है, बहुत बुरी स्थिति। इनको पैसों से कोई फर्क नहीं पड़ता, पंद्रह हजार चले गए, दो हजार चले गए, पांच सौ चले गए, डेढ़ हजार, नहीं। उसका बात यह है कि देखो इतने भी वोट नहीं मिले पब्लिक से, अरे यार तू क्या चुनाव लड़ रहा था, तुझे पहले पता इतने ही नहीं मिलेंगे। अब अगली बार वो चुनाव लड़ेगा, बोलेगा यार तू पहली बार तेरी जमानत जब्त हो गई, मतलब तुझे एक बटा छह वोट भी नहीं मिले। ओके, वैसे पंद्रह हजार से उन लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता जो राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा हो रहा है कि मैंने पंद्रह हजार डूब जाए, ऐसा नहीं है। ओके, अब निर्वाचन मंडल के सदस्य, अब भारत में जब राष्ट्रपति के चुनाव होते हैं तो उनमें डायरेक्ट जनता वोट नहीं डालती, प्रत्यक्ष मतदान नहीं करती जनता, जनता खुद मतदान नहीं करती। हम लोग वोट नहीं डालेंगे 18 जुलाई को कि भाई मैं Draupadi Murmu जी को राष्ट्रपति बनाना चाहता हूं या मैं यशवंत सिन्हा जी को राष्ट्रपति बनाना चाहता हूं, जनता वोट नहीं डालेगी। फिर वोट डालेगा कौन, मतदान करेगा कौन? तो उसके लिए क्या है, एक निर्वाचन मंडल बनाया गया है, ठीक है, एक ग्रुप बनाया गया है जो क्या करेगा, चुनेगा, निर्वाचित करेगा, ठीक है। अब इस निर्वाचन मंडल में कौन कौन आता है वो देखिए। सबसे पहले है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य। तो संसद जो है उसमें दो सदन कौन से, दो हाउसेस कौन से, एक है लोकसभा और दूसरी है राज्यसभा। ये दो हाउसेस है, ये दो सदन है। और अगर संसद के बारे में अगर कभी पूछा जाता तो उसमें लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति खुद आते हैं, पर यहां पे बोला गया संसद के दोनों सदन, तो दो सदन हाउस दो ही है, एक लोकसभा एक राज्यसभा। उसमें वेरी इंपॉर्टेंट निर्वाचित सदस्य। अभी निर्वाचित का मतलब क्या, इलेक्टेड, जिनको चुना गया हो वो इलेक्टेड। तो बाकी सर और कौन होते हैं? दो प्रकार के सदस्य आप देखेंगे, एक होते हैं निर्वाचित और दूसरे होते हैं मनोनीत। मनोनीत या जिन्हें हम कहते हैं नॉमिनेटेड। नॉमिनेटेड मतलब वो कोई इलेक्शन लड़ करके नहीं आए, उनको डायरेक्ट राष्ट्रपति साहब ने बिठाया है कि हाँ आप जाकर के बैठ जाओ। जैसे कि यहां पर आ जाओ, लोकसभा में जो टोटल सदस्य हैं वो है 545, तो 543 तो क्या है, चुनाव लड़कर के जीत करके आए हैं, और दो क्या है, एंग्लो इंडियंस हैं जिनको राष्ट्रपति साहब डायरेक्ट अपॉइंट कर देते हैं, डायरेक्ट बिठा देते हैं। वैसे तो देखिए अब ये एंग्लो इंडियन वाला सिस्टम भी खत्म हो गया, ठीक है, पर अब भी की लोकसभा में तो ये बैठे हुए हैं, पर 2024 में ये हट, हट जाएगा, मतलब 2019-20 में हटा दिया इसको, पर 2024 से ये हट जाएगा। तो ये अभी वोट नहीं कर सकते, अब भी जो चुनाव होंगे 18 जुलाई को ये लोग वोट नहीं डाल सकते। राज्यसभा में जो टोटल मेंबर्स हैं वो है 245, ओके, इसमें से 233 तो चुनाव लड़कर के जीत करके आए हैं और 12 को राष्ट्रपति साहब क्या करते हैं, मनोनीत करते हैं या नॉमिनेट करते हैं। तो अब ये 12 ये भी वोट नहीं कर सकते। क्या बोला, सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित इलेक्टेड होने चाहिए। तो टोटल कितने लोग वोट करेंगे, 543 ये और 233 ये, तो 6 7 और 7, 776 लोग, 776 भारत की संसद से वोट करेंगे। ओके, ये एंग्लो इंडियन और 12 ये वोट नहीं डालते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। उसके बाद राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, अब बहुत ध्यान से सुनना, राज्यों में विधानमंडल होता है। क्या होता है, विधान मंडल होता है। इसमें सबसे पहले विधानसभा, जैसे वहां पर लोकसभा है ना, यहां पर विधानसभा हर राज्यों में है, ठीक है, यहां पर विधानसभा, विधानसभा के बाद आता है विधान परिषद, ओके, विधान परिषद, और फिर एक होता है राज्यपाल। जो राष्ट्रपति का काम है वो यहाँ पे राज्यपाल का है। इनसे मिलकर के विधानमंडल बनता है। ओके, पर ये जो विधान परिषद है ना, ये सिर्फ और सिर्फ छह राज्यों में है। कितने राज्यों में? सिर्फ और सिर्फ छह राज्यों में। राज्यपाल का तो काम ही छोड़ दो, अभी बात ही मत करो। तो छह ही राज्यों में। तो यहाँ पे क्या बोला गया, सिर्फ और सिर्फ राज्य की विधानसभा है, तो सभी राज्यों में विधानसभा है, तो 28 राज्यों की विधानसभाएं वोट डालेंगी, पर उनमें भी कौन? सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित, इलेक्टेड वाले ही वोट डालेंगे। अगर किसी को राज्यपाल ने मनोनीत कर रखा हो, नॉमिनेटेड कर रखा हो, वो लोग राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान नहीं कर सकते। क्लियर बात? फिर तीसरा आ जाओ, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। देखिए दिल्ली, पुडुचेरी और अब जम्मू कश्मीर में भी क्या है, केंद्र शासित विधानसभा है, परंतु वहां पे अभी तक चुनाव हुए नहीं है, तो वहां के लोग चुन करके नहीं आए, तो उनको वोट अभी नहीं डालेंगे। पर दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभाओं में भी कौन है? सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित, इलेक्टेड। अगर वहां पे भी किसी को मनोनीत कर रखा है तो वो वोट नहीं डाल सकते। तो अब आपको यहां पे यह बात ध्यान देनी है कि दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य वोट डालेंगे, सभी राज्यों की विधानसभाओं के जो निर्वाचित सदस्य हैं वो वोट डालेंगे, विधान परिषद के लोग वोट नहीं डालेंगे। और दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर की जो विधानसभाओं में जो लोग हैं निर्वाचित हैं वो वोट डाल सकते हैं। ओके, तो मनोनीत वोट नहीं डाल सकते, विधान परिषद के वोट नहीं डाल सकते, ये लोग वोट नहीं डाल सकते। यहां तक की बात क्लियर, हमारी योग्यता क्लियर हो गई कि कौन-कौन राष्ट्रपति बन सकता है और कौन-कौन उसमें वोटिंग कर सकता है। जब कोई सभा विघटित हो गई हो तो उसके सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में मतदान नहीं कर सकते। कोई सभा विघटित हो गई हो मतलब भाई जैसे वो विधानसभा या लोकसभा, कोई भी सभा वो चल नहीं रही हो या वहां पे चुनाव की प्रक्रिया जारी हो, ऐसी सभा अगर विघटित है, वहां पे नहीं है सदस्य, तो वोट नहीं डालेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि भारत का संविधान कहता है कुछ भी हो राष्ट्रपति के चुनाव नहीं रुकने चाहिए, राष्ट्रपति के चुनाव होने ही चाहिए। संविधान में यह प्रावधान है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में विभिन्न राज्यों का प्रतिनिधित्व समान रूप से हो और साथ ही राज्यों तथा संघ के मध्य समानता हो। इसका मतलब क्या है? संविधान ये कहता है कि राष्ट्रपति का जब भी निर्वाचन हो, जब भी हम राष्ट्रपति को चुने तो सभी राज्यों का, जो अलग-अलग राज्य हैं उनका जो प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधित्व का मतलब क्या है? रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, उन सबका रिप्रेजेंटेशन क्या हो, समान होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो इसीलिए तो हमने क्या करा, सभी विधानसभाओं को बोला, विधान परिषद सिर्फ छह राज्यों में थी इसलिए मना करते, बोला नहीं नहीं सिर्फ छह राज्यों को ही क्यों ऐसा क्यों दे, स्पेशल राइट क्यों दे उन छह राज्यों को, सभी राज्यों की सिर्फ और सिर्फ विधानसभाएं डालेंगे और उनमें भी सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित लोग ही डालेंगे। और राज्य और संघ के मध्य भी क्या होनी चाहिए, समानता होनी चाहिए। तो राज्य और संघ के बीच में भी समानता है, हमने मनोनीत कहीं पर भी नहीं डालने दिया, ना तो लोकसभा राज्यसभा में और ना ही राज्यों की विधानसभाओं में। डन। अब सवाल आता है कि मतदान की जो प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, वो कैसे है, वो क्या है। यहां से वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसेस क्या है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व। इसमें तीन ही शब्द इंपॉर्टेंट है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व, एकल संक्रमणीय मत और गुप्त मतदान, ये तीन शब्द इंपॉर्टेंट हैं। इन तीनों शब्दों को अपन एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले गुप्त मतदान को समझेंगे, फिर एकल संक्रमणीय मत को समझेंगे और फिर आनुपातिक प्रतिनिधित्व को समझेंगे। तो अब सबसे पहले गुप्त मतदान को समझते हैं। अब आपको पूरी प्रक्रिया समझ में आ जाएगी। देखिए क्या होता है, जैसे हम लोग जब चुनाव में वोट डालने जाते हैं, हम जब किसी को चुनते हैं तो हमारे पास तो क्या होती है, ईवीएम होती है, ठीक है। ईवीएम में क्या होता है, नाम लिखा हुआ होता है और फिर उसके आगे बटन होता है, वो दबा देते हैं और <laughs> वोट चला जाता है। यहाँ पर ऐसा नहीं, यहाँ पर क्या होता है, एक आपको बैलेट पेपर दिया जाता है। बैलेट पेपर क्या है, इस प्रकार से मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ। ये एक पेपर दिया जाता है, इस पेपर में क्या होता है, इधर लिखे हुए होते हैं नाम। जैसे अब इस बार क्या लिखा हुआ होगा, Draupadi Murmu जी और यशवंत सिन्हा जी, ऐसे नाम लिखा हुआ होगा, ठीक है। नाम लिख देंगे Draupadi Murmu जी, यशवंत सिन्हा जी, ये नाम लिख देंगे। अब उसके बाद क्या करना होता है कि प्रेफरेंस दी जाती है कि भाई प्रेफरेंस का मतलब क्या होता है, भाई पहले इसको फिर इसको, ठीक है। तो अगर जैसे मान लो कि कोई कहते हैं मैं पहले यशवंत सिन्हा जी को राष्ट्रपति बनाना चाहता हूं, अगर यशवंत सिन्हा जी ना बने तो Draupadi Murmu जी बन जाए। फिर किसी दूसरे ने बोला नहीं नहीं पहले Draupadi Murmu जी बने फिर राष्ट्रपति, तो सबको एक एक क्या है ये पेपर दिया जाता है। तो आइए अब अपन इसको समझते हैं। अब अपन एक बिल्कुल आसान सा उदाहरण लेते हैं। अपन जैसे मानते हैं कि भाई तीन कैंडिडेट राष्ट्रपति के चुनाव में है, एक्स, वाई और जेड, ठीक है। ये एक बैलेट पेपर आपको मिला, ठीक है, एक सांसद को मिल गया, एक विधायक को मिल गया। एक और आपको इंटरेस्टिंग बात मिलाता हूं, जो सांसद को, जो लोकसभा और राज्यसभा के जो सदस्य हैं ना, उनको सांसद कहा जाता है, और उनको जो बैलेट पेपर दिया जाता है ना वो ग्रीन कलर का दिया जाता है। कैसा दिया जाता है? ग्रीन कलर का। और जो राज्यों की विधानसभा में जो विधायक होते हैं उनको पिंक कलर का दिया जाता है, ठीक है। तो ग्रीन किसको दिया जा रहा है? राज्य के जो लोकसभा राज्यसभा के सदस्य है उनको, और पिंक किसको दिया जा रहा है? राज्य की विधानसभाओं के सदस्य मतलब विधायकों को। डन। तो अब क्या होता है, मिल गया। अब यहां पे क्या करा जाएगा, प्रेफरेंस दी जाएगी, प्राथमिकता दी जाएगी। जैसे किसी ने बोला कि भाई सबसे पहले तो क्या होना चाहिए, वाई बनना चाहिए। अगर वाई नहीं बन पाए तो एक्स बने, और एक्स नहीं बन पाए तो जेड बन जाए। फिर किसी दूसरे के पास गया, दूसरे के पास बैलेट है, सबको दिया है, भाई हमने क्या बोला, सात सौ छिहत्तर जो मेंबर्स हैं लोकसभा और राज्यसभा के, वो वोट डालेंगे, सबको एक एक बैलेट पेपर दिया जाएगा। फिर दूसरे ने बोला कि भाई एक्स वाई जेड में से क्या हो, बनना तो एक्स ही चाहिए, एक्स नहीं बने तो वाई और वाई नहीं तो जेड। फिर एक और के पास गया, उसने बोला कि भाई नहीं नहीं, सबसे पहले जेड फिर वाई और फिर एक्स, ऐसे होता है। ये जो आपको बताया ये गुप्त मतदान है। गुप्त मतदान क्यों है? आपको सीक्रेट बैलेट पेपर दिया गया, आपने इसमें अपनी प्राथमिकता डाल दी और चुपचाप वहां पे एक पेटी रखी हुई, आप उसको ले जाकर के वहां डाल दी, उस पेटी में आप <clears throat> डाल दीजिए, मतगणना वाले दिन खुलेंगे। ये तो गुप्त मतदान की बात मैंने आपको समझाई। अब गणना होते समय क्या होता है वो चीज समझिए। अब क्या होगा, सबसे पहले तो क्या करा जाएगा, जैसे मैंने तीन बॉक्स बना लिए, ये एक बॉक्स एक्स को दे दिया, ये एक बॉक्स वाई, वाई का है और ये जेड का है, ठीक है। ये क्या है, निर्वाचन आयोग का काम है, अपना नहीं है। <laughs> तीन बॉक्स बना लिए। अब क्या करा, सबसे पहले देखेंगे कि भाई पहली जो प्राथमिकता है वो किसको मिली है, तो इसमें देखेंगे भाई वाई को मिली है तो आजा ये वाई में चला गया, इसमें एक्स को मिली है एक्स में चला गया, उसके बाद इसमें जेड में मिली है जेड को, फिर और किसी की एक्स में आई होगी जिसने फर्स्ट नंबर पे एक्स को लिखा होगा एक्स का डाल दिया जाएगा, जिन्होंने फर्स्ट नंबर पे वाई को दिया होगा वाई में डाल दिया जाएगा, जिन्होंने जेड को दिया होगा वो जेड में डाल देंगे। ऐसे सब में अलग अलग कर दिया। अब उसके बाद ये क्या हो गया, आपने गुप्त मतदान कर दिया और फिर एक्स को वाई को जेड को आपने दे दिया। और अब हमेशा क्या है, राष्ट्रपति बनने के लिए जरूरत है कि आपको जितने भी टोटल वोट गिरते हैं, जितने भी टोटल वोट होंगे उसका 50% से एक ज्यादा आपके पास होना चाहिए। ओके, जैसे कि 10 लाख वैल्यू है तो आपके पास 5 लाख एक तो होना चाहिए। अभी आगे समझाऊंगा कि 10 लाख कैसे पहुंचेगी, तो इस प्रकार से होना चाहिए। अब क्या होता है कि अगर जैसे मान लो कि भाई ये तो 50% तो तीनों में से कोई क्रॉस नहीं कर पा रहा, हम्म, तीनों में से कोई क्रॉस नहीं कर पा रहा, फिर क्या करेंगे, देखेंगे तीनों में से सबसे कम किसके हैं, तो फिर पता चला जेड का सबसे कम है, तो जेड बाहर, जेड क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। फिर जेड की जो पर्चियां हैं, जो बैलेट पेपर था वो वापस बाहर निकालेंगे। अब उसमें से देखेंगे कितने लोगों ने एक्स को और वाई को सेकंड प्राथमिकता पर रखा है, क्योंकि जिन जिन के जेड वाले डब्बे में डाला उन्होंने फर्स्ट पे तो किसको रखा है, जेड को रखा है। तो अब इनमें से एक्स को सेकंड पे कितनों ने रखा है, मान लो एक्स को सेकंड पे रखा वो वापस इधर आ जाएगा, ठीक है, वाई को जिन्होंने सेकंड पे रखा है वो इधर आ जाएगा। तो क्या हो गया, जो इसके वोट्स थे वो क्या हो गए, ट्रांसफर हो गए। इसी को हम बोलते हैं सिंगल ट्रांसफर, ठीक है, एकल संक्रमणीय मत, एकल संक्रमण। तो संक्रमण हमने क्या कर दिया, ट्रांसफर कर दिया, इसके वोट ट्रांसफर कर दिए। फिर जिसके पास ज्यादा, अब तो ऑफकोर्स बात है दो में से एक के पास तो होंगे ही होंगे ज्यादा, तो जैसे मान लीजिए एक्स के पास ज्यादा हो गया तो एक्स जीत गया। तो हमारे जो दो, मैंने आपको तीन शब्द इंपॉर्टेंट बताए थे, आनुपातिक प्रतिनिधित्व, एकल संक्रमणीय मत और गुप्त मतदान। ये आपको तो अब आनुपातिक प्रतिनिधित्व, संक्रमणीय मत और गुप्त मतदान हमारा हो चुका है कि एकल संक्रमणीय मत, ठीक है, और गुप्त मतदान हमारे के लिए। अब आनुपातिक प्रतिनिधित्व को समझते हैं। अब देखिए, जब हम नॉर्मल जो चुनाव होते हैं, लोकसभा के हैं, विधानसभा के चुनाव में, हम क्या करते हैं, हम एक वोट डालते हैं और जिसको ज्यादा वोट मिल गए वो जीत गए। पर यहां पर यह कि 50% को क्रॉस करना जरूरी है। ओके, और अब यहां पर क्या होता है, जैसे कि जब हम वोट डाल रहे हैं तो हमारा तो इस बराबर है भाई, मनीष वोट डालेगा तो भी एक ही वोट माना जाएगा, देश का राष्ट्रपति वोट डाले तो भी एक ही माना जाएगा, अंबानी साहब वोट डाले तो भी एक, प्रधानमंत्री डाले तो भी एक, मजदूर डाले तो भी एक वोट, एक इंसान का एक मत और वो एक समान होगा। ये बात हम पढ़ते हुए हैं, one man one vote one value होगा। पर यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर ऐसा नहीं है। अब क्या है, इसे प्राप्त करने के लिए राज्य विधानसभा तथा संसद के प्रत्येक सदस्य के मतों की संख्या निम्न प्रकार से निर्धारित की जाती है। विधायक के मत का मूल्य, विधायक कौन होता है, जो राज्य के विधानसभा का सदस्य, उसके एक वोट की वैल्यू कैसे निकाली जाती है वो देखो। यही क्या है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व। आनुपातिक अनुपात है, रेशियो जानते हो, रेशियो पढ़ा मैथ्स में, उसमें प्रतिनिधित्व दिया जाता है। और ये रेशियो किस बेसिस पर है, जनसंख्या के आधार पर। तो जनसंख्या के हिसाब से क्या है, प्रतिनिधित्व दिया गया है कि भाई जिसकी जितनी जनसंख्या उसका ज्यादा वोट का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं कि कैसे एक विधायक के वोट की वैल्यू निकाली जाती है। राज्य की कुल जनसंख्या, आप जिस राज्य की विधानसभा में बैठे हो, जैसे मान लीजिए कि भाई हम यूपी की विधानसभा में, अब राज्य की कुल जनसंख्या मैं मान करके चलता हूं, एक बार मैं ऐसा मानता हूं कि दस हजार है, ठीक है, सिर्फ अपन बड़े आंकड़ों पे नहीं जाएंगे, दस हजार है। और मैंने ये मान लिया कि यहां के फिर क्या बोला, राज्य विधानसभा के निर्वाचित कुल सदस्य, निर्वाचित जो टोटल इलेक्टेड है, मैं मान करके चलता हूं कितने हैं, जैसे मान लीजिए सौ है, ओके। उसके बाद क्या करा गया, एक बटा हजार ऐसे करा गया, ओके। आप इसको इससे कट कर देंगे तो ये थोड़ा सा क्या है, आप इसको आंकड़ों में बढ़ा दीजिए, ओके, इसे आप आंकड़ों में बढ़ा दीजिए, तो तीन यहां से कट जाएंगे और दो यहां से कट जाएंगे, तो कितनी वैल्यू आई, दस आई। तो एक जो यूपी का एमएलए है, यूपी का विधायक है, उसके एक वोट की वैल्यू कितनी हो गई, दस हो गई। अब ऐसे मान लो मैं राजस्थान की निकालूंगा तो राजस्थान की यूपी से कम जनसंख्या है तो क्या होगा, इसका कम आएगा, इसका मान लीजिए आठ आ सकता है, सात आ सकता है, और किसी की कम होगी वहां पांच छह भी पहुंच सकता है, और किसी की और कम होगी तो दो तीन भी पहुंच सकता है, राजस्थान से ज्यादा तो हो सकता है नौ भी आ जाए, ओके। तो ऐसे करके क्या एक एक विधायक की वैल्यू, वोट की वैल्यू निकाली जाती है। जैसे बेसिकली मैं आपको बताऊं, राजस्थान के जो है उसकी एक सौ उनतीस पॉइंट वैल्यू है, कितनी है, एक सौ उनतीस। अगर आप नॉर्मली देखेंगे तो एक सौ उनतीस है, मतलब एक विधायक का वोट डालने का मतलब है वो एक सौ उनतीस पॉइंट उस राष्ट्रपति की तरफ चले गए, उस उम्मीदवार की तरफ चले गए। अब सवाल यह आता है कि सर यहां पर राज्य की कुल जनसंख्या कौन सी है? हम्म, जो आज मौजूदा जनसंख्या है वो है दो हज़ार ग्यारह में थी जो जनगणना कराई गई उस समय की, दो हज़ार एक की जनगणना कौन सी जनसंख्या को आधार माना गया? तो यहां पर उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर तक, उन्नीस सौ इकहत्तर में जो जनगणना हुई थी उन्हीं जनगणनाओं को राज्यों की जनगणना का आधार, जनसंख्या का आधार माना गया है और उसी हिसाब से राष्ट्रपति के चुनाव में ये कैलकुलेशन पूरी होती है। ये एक बटा हजार इसलिए करा गया है क्योंकि जिससे क्या हो थोड़ा आंकड़ा सही निकल जाए, नहीं तो ऐसे बहुत बड़ा लंबा आंकड़ा पहुंच जाएगा। तो विधायक की वोट की वैल्यू कैसे निकली, राज्य की कुल जनसंख्या जो उन्नीस सौ इकहत्तर में थी और टोटल जो निर्वाचित कुल सदस्य हैं वो डिवाइड देंगे, एक बटा हजार करेंगे तो एक एमएलए की वैल्यू आ जाएगी। अब फिर सांसद के मतों की वैल्यू, तो वोट दे दे कौन रहा था, विधानसभाओं के जो विधायक हैं वो, अब चाहे वो राज्यों की विधानसभा हो और दिल्ली पुडुचेरी की हो, वो बात बराबर है। और अब सांसद कौन है, जो लोकसभा राज्यसभा के सदस्य हैं वो वोट देंगे। सभी राज्यों के विधायकों के मतों का कुल मूल्य, अब देखो राजस्थान का, यूपी का, एमपी का, सबका, अब सारे राज्यों का क्या कर लिया, पता लगा लिया। अब उन सबको क्या कर लेंगे, टोटल कर लेंगे, सबको टोटल कर लिया। टोटल करने का संसद के निर्वाचित सदस्यों की कुल सदस्य संख्या, तो अब जैसे मान लीजिए यहां पर कितना आ गया, मैं मान लेता हूं सात लाख छिहत्तर हजार आ गया, ठीक है। टोटल जो है वो सात लाख छिहत्तर हजार आ गया, जितने भी राज्य हमने उनके जोड़ा। और अब टोटल सदस्य कितने थे निर्वाचित, मैंने बताया था सात सौ छिहत्तर, मैं इसको काट दूंगा तो एक हजार आ गया। एक सांसद अगर वोट डालता है तो एक हजार पॉइंट उस राष्ट्रपति उम्मीदवार को मिल जाता है। ये एग्जैक्ट नहीं है, ठीक है, ये मैंने सिर्फ एक आपको एग्जाम्पल के साथ समझाया, ठीक है, ये समझाया। तो अब सभी ये क्या सांसद के मतों की वैल्यू आ गई। अब उसके बाद क्या होता है, कि ये पूरा निकल जाएगा, पूरा सिस्टम हो जाएगा, मतदान कर दिया गया और ऐसा पता चल गया इतने टोटल वोट है, और फिर फर्स्ट प्राथमिकता के साथ जो जीतता है उसको क्या है, उसके वोट यहाँ भाई इतने विधायक और इतने सांसदों ने इसको प्राथमिकता पर रखा था, इतने वोट इसको मिल गए। और जिसके ट्रांसफर करे गए थे, जिसमें मैंने बताया था भाई जेड का एक्स के पास आ गया, जेड का वाई के पास आ गया, तो उनके मतों को भी फिर काउंट कर लिया जाता है। तो इस प्रकार से सांसद का जो वैल्यू है ये आनुपातिक प्रतिनिधित्व है। जनसंख्या के आधार पर उनको, जनसंख्या के आधार पर क्या है, रिप्रेजेंटेशन उनको दिया गया है। ओके, किसी उम्मीदवार को राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचित होने के लिए मतों का एक निश्चित भाग प्राप्त करना आवश्यक है। कितना भाग आवश्यक है? कुल वैध मत, जो टोटल वैलिड वोट्स है, जो सही वोट है वो एक प्लस एक दो से आप भाग देंगे और उसमें एक, तो ये क्या होगा, जितना भी होगा उसका 50% आ जाएगा और 50% प्लस वन, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि 10 लाख अगर मतों की वैल्यू हो रही है तो 5 लाख एक भी अगर उसको मिल जाते हैं तो वही राष्ट्रपति का उम्मीदवार बन जाता है। और जब तक नहीं मिलते हैं, जैसे मान लीजिए एक्स, वाई और जेड को नहीं मिला तो पहले ये काउंटिंग फिर वापस होगी, या तो पहली बार में एक्स को 50% से ज्यादा क्या है मिल जाए कि वह फर्स्ट प्राथमिकता पर एक्स ही बनना चाहिए, पर अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर एक को जो सबसे कम है उसको बाहर करा जाएगा, फिर आगे करेंगे। फिर अगर ऐसे 4-5 कैंडिडेट्स हैं तो ये प्रोसेस जब तक चलेगा जब तक कब तक कि एक हमारे पास ऐसा बंदा चुन करके नहीं आ जाए जो 50% से ज्यादा है। ये आम चुनाव जो हमारे होते हैं लोकसभा के, राज्यों की विधानसभाओं के, उनसे बहुत हटकर करके है, ठीक है। हम वोट डालते हैं एक वोट एक समान, पर यहां पर ऐसा नहीं, एक वोट की वैल्यू है और हर राज्य की अलग-अलग है, ठीक है। हम जो वोट डालते हैं एक वोट से जो जीत गया, चाहे 40% हो, चाहे 30% हो, चाहे 50% जीत गया वो जीत गया भाई, ठीक है, जो जीत गया वो जीत गया। पर यहां पे ऐसा नहीं, यहां पे ये आंकड़ा आपको क्रॉस करना होता है। ये राष्ट्रपति, अब राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? जब राष्ट्रपति बन जाएंगे 25 जुलाई को हमारे नए राष्ट्रपति हमारे सामने होंगे, उनको शपथ कौन दिलाएगा? तो शपथ दिलाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, वो शपथ दिलाते हैं। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि मुख्य न्यायाधीश अभी हैं कौन। इसके अलावा अगर कभी राष्ट्रपति को अपने पद को त्यागना हो, छोड़ना हो, वो इस्तीफा किसको देते हैं? उपराष्ट्रपति को देते हैं। उपराष्ट्रपति को इसलिए देते हैं क्योंकि राष्ट्रपति के जाने के बाद जितनी भी जिम्मेदारियां संभालेंगे वो उपराष्ट्रपति संभालेंगे, सिर्फ और सिर्फ छह महीने के लिए। छह महीने के अंदर अंदर फिर से राष्ट्रपति के चुनाव करा दिए जाएंगे। तो उनको खबर देना तो जरूरी है, भाई मैं तो जा रहा हूं, अब तू संभालना, ठीक है। तो उपराष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप देते हैं, ठीक है। फिर राष्ट्रपति शपथ लेता है और पच्चीस जुलाई से पच्चीस जुलाई 2022 से लेकर के 25 जुलाई 2027 तक राष्ट्रपति के कार्यकाल को संभालता है। ये पूरी क्या है राष्ट्रपति के एक जो निर्वाचन प्रक्रिया है उसको कैसे चुना जाता है, वो थी मतदान जो करेंगे वो करेंगे। और हमें 21 जुलाई को हमें पता चल जाएगा ये राष्ट्रपति बन चुके हैं और 25 जुलाई को शपथ लेकर के देश की गद्दी को संभाल लेंगे, ठीक है। ये पूरे राष्ट्रपति की निर्वाचन की एक प्रक्रिया होती है, किस प्रकार से वो बनते हैं, जो छोटे-मोटे जो बेसिक सवाल होते हैं वो आपके आज के इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे, ओके। और फिर 5 अगस्त को अगस्त को उपराष्ट्रपति भी शपथ लेंगे, तो उसके रिगार्डिंग भी अपने एक वीडियो लेकर के आएंगे, ओके। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अब राष्ट्रपति को शपथ कौन मुख्य न्यायाधीश दिलाएंगे ये भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।